मैं शिफकांद गौताम आप सभी का स्वागत करता हूँ आपने लोगिन क्या है फिल्मी बीट बिग बॉस के घर में एक से बढ़कर एक कॉंट्रोवर्सी होती है कभी हिनाखान सौथ इंडियन एक्ट्रेस को मोटा और उन पर निशाना साती है तो कभी विकास और शिल्पा परसनल कमेंट करते हैं इन बातों से भी आगे बढ़कर अब इस घर के लोग एक दूसरे के रंग पर भी सवाल उठाने लगे दरसल घर में पूल पार्टी हुई सब लोगों ने पूल में मस्ती की उसके बाद हिना और शिल्पा किचन एरिया में ये बात करते हुए नजर आए कि हिना का रंग पहले से काला हो गया अर्शी ने ये बोला लेकिन शिल्पा ने कहा कि उसका रंग तो पहले से ही काला था अकाश बहीं बैठ कर गाना खा रहा था उसने इस बात पर सवाल खड़ा क्या और कहा कि आप लोग क्या बोल रहे हैं कि आपको ये स्टार्ट करना है अर्शी ने पलटवार करते हुए कहा कि तुम्हें क्यों मिर्ची लग रही है हिना का नाम आते ही तुम्हें क्या दिक्कत हुई है जबकि तुमने विकास को खुद बोला था कि वो पहले से काला हो गया है पूल में जाने के बाद सब लोगों के रंग पर फरक पड़ा है ये अर्शी ने बोला लेकिन शिल्पा ने उस पर आकाश को बोल दिया कि तुम हर बार शुरू करो ऐसा नहीं हो सकता हमने बोला है और बोला है हिना पहले से ही काली थी अब और भी काली हो रही है तुम क्या कर लोगे घर के अंदर कॉंट्रोवर्सी होती रहती है और इस कॉंट्रोवर्सी से अब आगे चल के क्या होगा ये देखना होगा और रामा क्वीन हिना खान इस पूरे विवाद पर क्या कहती है ये भी अब देखना होगा सल्मान खान क्या वीकंड के वार में शिल्पा अर्शी की क्लास लगाएंगे या फिर इस बात को टाल जाएंगे ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन इतना जरूर है कि आकाश शिल्पा और अर्शी के पीछे पड़ा है और इस मुद्दे को वो जरूर भुनाएगा फिल्मी बीट में फिल्हाल इतना ही